मैं पिछले वीडियो में आपको समझा रहा था कि अगर आप एक इस किस्म की रोबोटिक गाड़ी बनाना चाहते हो दो geared motors लगा के, तो उसके ऊपर अगर आपको Arduino से उस उस कार को चलाना है, इनिशियली केवल सिंपली फॉरवर्ड रिवर्स और टर्न कराना है और बाद में फिर जाकर उसमें कुछ सेंसर्स वगैरह भी लगाने हैं, तो उसके लिए जो जो फर्स्ट चीज़ है समझने वाली वो है कि आप कैसे Arduino पर दो मोटर्स लगा के उनको प्रोग्राम के थ्रू कंट्रोल करते हो। तो पिछली बार मैंने आपको ये एक सिंपल सा प्रोग्राम समझाया था कि हम कैसे इन दो डीसी geared motors को अपने Arduino बोर्ड पे कनेक्ट करके उनको चलाते हैं। और ये इस तरीके से था कि ये दोनों मोटर्स अभी गाड़ी को फॉरवर्ड ले जा रही हैं, फिर रुक रही हैं और फिर रिवर्स ले जा रही हैं, और ये कैसे टर्न करेंगी ये सब मैंने लास्ट वीडियो में समझाया था। पर जैसा मैं लास्ट वीडियो में आपको समझा रहा था कि हम geared motors जो काफ़ी करंट ड्रॉ करती हैं उनको हम सीधा Arduino बोर्ड पर नहीं लगाते हैं या किसी भी और माइक्रो कंट्रोलर पर नहीं लगाते हैं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा करंट ड्रॉ करेंगी तो हमारा या तो उस बोर्ड की वो पर्टिकुलर पिन फूक जाएगी या हो सकता है कि पूरा का पूरा बोर्ड ही फूक जाए या वो जो चिप लगी है वो फूक जाए। तो हमारे को करना क्या पड़ता है कि हमारे को ये एक आईसी है, इंटीग्रेटेड सर्किट है जो मोटर ड्राइवर कहलाता है। बेसिकली ये क्या करता है कि ये करंट को बढ़ा देता है और उस करंट को हम हम कंट्रोल करते हैं थ्रू दी Arduino, पर सप्लाई फिर हम थ्रू दी आईसी करते हैं ताकि हमारी जो मोटर है वो उसको जितना भी करंट चाहिए और उसको हाई आरपीएम पे हमें घुमाना है, हाई रेवोल्यूशंस पर मिनट पे हमें घुमाना है, तो हम इस आईसी की मदद से उसको घुमाते हैं। तो यहाँ पर ये इस तरीके से है कि हमारे पास ये काफ़ी हाई आरपीएम पे ये मोटर्स चल रही हैं क्योंकि हमने इनको इस आईसी से कनेक्ट किया है और ये आईसी इस ब्रेडबोर्ड पर है और ये ब्रेडबोर्ड को हम Arduino से पावर सप्लाई नहीं ले रहे हैं, हम ब्रेडबोर्ड को सेपरेट एक अपनी पावर सप्लाई दे रहे हैं। तो इस वीडियो में हम ये जो हमारा सर्किट है इसको स्टेप बाय स्टेप बनाना सीखते हैं। ये बहुत फंडामेंटल सर्किट है क्योंकि अगर आप कभी भी कोई भी रोबोटिक कार बनाओगे तो आपको उसको एक इस किस्म की आईसी से चलाना पड़ेगा, इसलिए ये जो कॉन्सेप्ट्स हैं ये समझना बहुत यूज़फुल है। तो हम वापस अपने जो हमने लास्ट वीडियो में हम बना रहे थे मैं उस पर वापस जा रहा हूँ और यहाँ पर मैं सबसे पहले ये जितने हमारे वायर्स हैं ये डिलीट कर रहा हूँ।
तो हमारे को ये Arduino बोर्ड और ये दो गियर्ड डीसी मोटर्स तो हमें चाहिए, पर अब हम चाहते क्या हैं कि हम ये वाली जो हमारी दो मोटर्स हैं इनको हम आ, अलग करंट सप्लाई करेंगे यूजिंग अ आईसी। तो मैं सबसे पहले तो एक ब्रेड बोर्ड लेकर आ रहा हूँ। तो हम अब जो सर्किट बनाएंगे, हम इन मोटर्स को इस ब्रेडबोर्ड से कनेक्ट करेंगे और इस ब्रेडबोर्ड की मैं पावर सप्लाई भी अलग रखना चाहता हूँ। मैं आ, मैं करंट जो है वो अपने Arduino से नहीं ड्रॉ करना चाहता हूँ। तो आ, ये एक हम अपनी नाइन वोल्ट की वोल्टेज सप्लाई ला रहे हैं और उसके बाद हम ला रहे हैं जो मेन चीज़ है L two nine three D, ये जो मोटर ड्राइवर चिप है इसको। तो ये चिप जो है इसको लाकर हम इसके ये जो जितने भी टर्मिनल्स हैं इनको हम इस तरीके से लगा रहे हैं कि ये हमारी ब्रेड बोर्ड की पिंस में अपने आप फिक्स हो गई हैं। तो अब जैसे ये जो पावर वन जो हमारा आईसी में हमारा टर्मिनल है, ये अब ये पूरे इस पूरी ब्रेड बोर्ड की इस पूरी रो से कनेक्टेड है। इसी तरीके से बाकी टर्मिनल्स भी कनेक्टेड हैं। तो जब भी हम अपने सर्किट में कोई कोई आईसी यूज़ करते हैं तो हमारे को फिर उस आईसी के बारे में पता होना चाहिए। तो जैसे ये L two nine three D है, तो आप गूगल में जाके अगर आप कहोगे कि L two nine three D की डेटा शीट आपको देखनी है तो आपको वो ऑनलाइन मिल जाएगी। और एल टू नाइन थ्री ये जो डी जो चिप है ये कई तरीके से आती है। हमने सीधे चिप यूज़ करी है, कई बार वो चिप एक बोर्ड में लगी हुई आती है ताकि जब हम अगर एक्चुअली अपने रोबोटिक शासी पे लगाएं तो इस किस्म का जो बोर्ड है वो लगाना ज़्यादा आसान होता है। पर जो बेसिक बात है वो ये है कि इसमें इन्होंने ये ऑन बोर्ड आईसी का समझाया है कि कौन सा कौन सी चीज़ किस चीज़ से जुड़ेगी, पर हम इसका पिन आउट डायग्राम देखना चाहते हैं। तो हम L two nine three D motor I C, motor driver IC का पिन आउट देख रहे हैं। पिन आउट का मतलब है कि उसमें जो पिन्स थी और उसमें सोलह पिन्स हैं, आठ पिन्स एक तरफ हैं, आठ पिन्स दूसरी तरफ हैं, उनका ये पिन आउट बता रहा है कि पिन नंबर वन क्या करती है, पिन नंबर टू क्या करती है, थ्री क्या करती है, फोर और फाइव जो हैं वो हीट सिंक और ग्राउंड की पिन्स हैं, एट पिन जो है वो वोल्टेज सप्लाई की पिन है, और इसी तरीके से दूसरी तरफ जो हमारी नाइन टू सिक्सटीन पिन्स हैं वो यहाँ पिन आउट है। अब हमारे पास Tinkercad में एक फ़ायदा क्या है कि हमारे को आईसी का पिन आउट देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि जैसे ही मैं टर्मिनल पर ले जा रहा हूँ तो ये मुझे बता रहा है कि ये जो हमारा फर्स्ट है ये एनेबल वन एंड टू है, सेकंड इनपुट वन है, फिर ये आउटपुट वन है, फिर ग्राउंड है, और इस तरीके से हर पिन का डिस्क्रिप्शन यहीं पर हमें मिल रहा है। पर जब आप फिज़िकली बनाओगे, आपके पास कोई नई आईसी है, तब आपको गूगल में जाके उसका पिन आउट और डेटा शीट देखनी पड़ेगी।
तो अब हम बेसिकली हमारा लॉजिक इसमें क्या है कि जो हमने पिछले वीडियो में समझा था कि हम अपनी मोटर्स को इस तरीके से कनेक्ट करते हैं अपने Arduino से कि वो दोनों जो हमारे पॉजिटिव नेगेटिव टर्मिनल हैं, वो नेगेटिव टर्मिनल ग्राउंड में जाने के बदले और पॉजिटिव टर्मिनल सीधा वोल्टेज में जाने के बदले हम इन दोनों को किसी पिन पे डाल देते हैं और फिर हम उस पिन को हम थ्रू अ प्रोग्राम कंट्रोल करते हैं। अब हम सेम चीज़ कर रहे हैं, प्रॉब्लम केवल पहले ये थी कि अगर हम इस मोटर को सीधे बोर्ड पे लगाते हैं तो ये ये मोटर बहुत करंट खींचती है और बोर्ड फूक सकता है। तो अब हम उसको रूट कर रहे हैं थ्रू दिस आईसी। तो सबसे पहले मैं ब्रेडबोर्ड को की वायरिंग कर रहा हूँ, तो मेरे पास ये नेगेटिव पिन है, तो मैं नेगेटिव पिन को ब्रेडबोर्ड की नेगेटिव रेल पे दे रहा हूँ और कन्वेंशन फॉलो करते हुए मैं इसको ब्लैक कर रहा हूँ। और जो मेरी ब्रेडबोर्ड की पॉजिटिव पिन है मैं उसको, जो मेरी बैटरी की पॉजिटिव पिन है मैं उसको ब्रेडबोर्ड के पॉजिटिव पर दे रहा हूँ और कन्वेंशन फॉलो करते हुए उसे रेड कर रहा हूँ। और फिर मैं ब्रेडबोर्ड को भी आपस में दो, जो दो रेल्स हैं दो एक इधर साइड में, इनको भी कनेक्ट कर रहा हूँ। तो मैं अपनी पॉजिटिव रेल को दूसरी साइड की पॉजिटिव रेल से कनेक्ट कर रहा हूँ, ताकि जब हम कंपोनेंट्स यहाँ लगाएं या यहाँ लगाएं, हमें श्योर है कि हमारे पास नेगेटिव रेल में, हमारी जो नेगेटिव रेल है वो हमारे बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल में दोनों तरफ से अटैच्ड है एंड लाइकवाइज पॉजिटिव रेल भी अटैच्ड है। फिर मैं दूसरी तरफ से फिर मैं नेगेटिव जो है उसको भी दोनों रेल्स को आपस में कनेक्ट कर रहा हूँ और इसको ब्लैक कर रहा हूँ। तो अब हमारा, हमारे ब्रेड बोर्ड में हमारे पास 9 वोल्ट की सप्लाई हमारे को मिल गई है। अब हम ये आईसी देखते हैं। तो फिज़िकल आईसी में क्या होता है कि ये पता करने के लिए कि ये पिन 1 2 3 4 यहाँ से शुरू हो रही हैं कि ये यहाँ से शुरू हो रही हैं, आईसी के ऊपर एक छोटी सी नॉच होती है, एक छोटा सा गड्ढा होता है। तो वो नॉच बताती है हमारे को कि वो जहाँ भी नॉच है उसकी लेफ़्ट साइड में पिन नंबर 1 होती है। तो ये कह रहा है कि ये पिन जो 1 है ये है एनेबल 1 एंड 2। तो इस पिन को जो हम अपनी बैटरी की पॉजिटिव सप्लाई से जोड़ रहे हैं। फिर जो ये पिन 2 है ये इनपुट है, इसको हम अभी अपने Arduino बोर्ड से जोड़ेंगे। ये आउटपुट है, इसको हम मोटर से जोड़ेंगे। फिर ये हमारे पास ग्राउंड की पिन है, तो मैं इस ग्राउंड की पिन को अपने बोर्ड के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ रहा हूँ और ये भी ग्राउंड की पिन है तो इसको भी मैं नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ रहा हूँ। फिर ये output 2, input 2 and output 2 है, इनको हम अभी बोर्ड और मोटर से जोड़ेंगे। फिर ये पावर है, तो मैं अपनी आई अपनी चिप की जो पावर सप्लाई है उसको भी मैं अपनी पॉजिटिव रेल से जोड़ रहा हूँ। और यही चीज़ अब दूसरी तरफ भी हमें करनी है। तो ये इनेबल 3 एंड 4 है, तो इसको मैं अपनी पॉजिटिव साइड से कनेक्ट कर रहा हूँ। फिर ये इनपुट है, आउटपुट है, ये दो ग्राउंड की पिन्स हैं, तो मैं ग्राउंड की पिन्स को नेगेटिव साइड से जोड़ रहा हूँ।
ये भी ये भी ग्राउंड है और इस ग्राउंड को भी मैं नेगेटिव रेल से जोड़ रहा हूँ ब्रेडबोर्ड की। और फिर इसकी पावर, फिर ये इनपुट और आउटपुट है नंबर फोर, और फिर ये पावर की पिन है, तो पावर को मैं फिर से इसको पॉजिटिव रेल से जोड़ रहा हूँ। अब हम जैसे हमने पिछली बार किया था, हमने पिछली बार क्या किया था कि ये जो नेगेटिव और पॉजिटिव टर्मिनल्स थे इनको हमने किसी भी पिन में डाला था, Arduino की किसी भी पिन में डाला था। तो अब हम इंस्टेड ऑफ दैट हम लेट्स से 11 पिन से एक वायर लेकर आ रहे हैं और हम इसको अपनी आईसी की जो इनपुट पिन है उसमें डाल रहे हैं। और फिर ये जो ये हमने इनपुट फोर में डाली है, तो आउटपुट फोर जो पिन है, हम आउटपुट फोर पिन से एक वायर खींचकर हम अपनी मोटर को इससे अटैच कर रहे हैं। और फिर मैं Arduino की पिन टेन से एक और वायर ला रहा हूँ और इस वायर को मैं जो मोटर हमारे आईसी की इनपुट नंबर थ्री पर दे रहा हूँ। और फिर जो आउटपुट थ्री थी, आउटपुट थ्री को मैं अपनी मोटर की दूसरी तरफ दे रहा हूँ, मोटर के दूसरे टर्मिनल पर दे, उसको दे रहा हूँ। तो ये हमारी एक मोटर जो है ये कनेक्ट हो गई है। और लाइकवाइज हमको अब अपनी दूसरी मोटर को कनेक्ट करना है, तो मैं लेट्स से पिन नंबर सिक्स पर से एक और वायर ला रहा हूँ और उसको मैं इनपुट वन जो आईसी की इनपुट वन पर दे रहा हूँ। और फिर जो आईसी से आउटपुट वन थी इसको मैं कनेक्ट कर रहा हूँ अपनी मोटर के एक टर्मिनल से। और फिर मैं एक और वायर ला रहा हूँ फाइव से और उसको मैं दे रहा हूँ इनपुट पर, इनपुट नंबर टू पर। और फिर मैं आउटपुट जो टू है वहाँ से एक वायर लेकर मैं क्लैरिटी के लिए ये वाली वायर जो है ये दूसरी तरफ से ला रहा हूँ। तो ये काफ़ी सिंपल है, ये हमारी वायरिंग कंप्लीट हो गई है। अब अगर हम कोड में जाके देखते हैं तो हमारे को एक्चुअली कोड हमने आ, क्योंकि हमने सेम पिन्स पे लगाया है, हमने केवल ये केवल समझने वाली बात है कि हमने केवल इतना किया है कि जो पहले हमने सीधे मोटर्स Arduino बोर्ड पे लगा दी थी वो हमने अब थ्रू दी आईसी डाल दी हैं, बाकी सब चीज़ें एग्जैक्टली वही हैं। तो यहाँ पर जो हमारे जो वायर्स थे वो पिन टेन और इलेवन पर आ रहे थे और पिन फाइव और सिक्स पर आ रहे थे, अभी भी वो बिल्कुल वैसे ही आ रहे हैं। केवल अब हमने उनको यहाँ से रूट करके आईसी के थ्रू रूट करके फिर मोटर पे सप्लाई किया है। तो ये जो कोड है ये काम करना चाहिए। अब अगर मैं स्टार्ट सिमुलेशन करता हूँ तो मेरी जो दोनों मोटर्स हैं वो फॉरवर्ड और रिवर्स जो हैं वो जा रही हैं, जैसे पिछली बार भी जा रही थी। अब वो मच हायर आरपीएम पे जा रही हैं क्योंकि अब उनकी अपनी इंडिविजुअल पावर सप्लाई है, जिसको कि अब हम इस L293D IC के थ्रू कंट्रोल कर रहे हैं। तो आई होप आपको पिछले वीडियो और इस वीडियो से ये बात समझ में आ गई है कि अगर आप एक रोबोटिक कार बनाना चाहते हो जिसको कि आप फिर प्रोग्राम करना चाहते हो, जिसमें बाद में हम सेंसर्स वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, तो उसकी जो बेसिक मोटर लगाने की बात है वो हम इस तरीके से लगाते हैं कि हम एक माइक्रो कंट्रोलर लेते हैं, हम एक motor driver IC लेते हैं और इस किस्म से उसको कनेक्ट करके उसका एक छोटा सा प्रोग्राम लिखकर कि कौन सी पिन कब हाई करो कब लो करो, हम कंट्रोल कर पाते हैं कि हमारी जो कार है वो फॉरवर्ड जाए, रिवर्स जाए, या जैसे मैंने पिछले वीडियो में समझाया था कि अगर आप एक मोटर में करंट सप्लाई करोगे दूसरी में नहीं करोगे तो इस मोटर में करंट है इसमें नहीं है तो ये गाड़ी आपकी जो है वो इस तरफ टर्न हो जाएगी। और वाइसे वर्सा अगर आप इस मोटर में करंट सप्लाई करोगे इसमें नहीं सप्लाई करोगे तो ये मोटर, ये आपकी जो रोबोटिक कार है वो इस तरफ टर्न टर्न हो जाएगी। और अगर आप इसकी स्पीड ज़ीरो रखते हो और इसको आप फुल वोल्टेज देते हो, फुल करंट देते हो, तब आप गाड़ी को 360 डिग्री मोड़ मोड़ देते हो। पर अगर आप एक मोटर में फुल वोल्टेज देते हो और दूसरी में कम देते हो, तब आप कंट्रोल कर सकते हो कि वो गाड़ी कितने डिग्री टर्न करे। मैं अगर मैं यहाँ पे 100% वोल्टेज देता हूँ, यहाँ 90% वोल्टेज देता हूँ, तो ये कार केवल you know हल्की सी 10 डिग्री टर्न करेगी। पर अगर मैं यहाँ 100% वोल्टेज देता हूँ और यहाँ पर टेन परसेंट वोल्टेज देता हूँ तो ये कार काफ़ी टर्न कर जाएगी, 360 नहीं तो कम से कम 320 डिग्रीज तो टर्न कर जाएगी। एंड लाइक वाइज यही लॉजिक जो है वो रिवर्स में भी अप्लाई होता है कि कार हम रिवर्स कैसे करते हैं वो तो हम ये पोलैरिटी फ्लिप करके हमने रिवर्स करी, पर इवन रिवर्सिंग मोटर्स में अगर हम एक मोटर में कम वोल्टेज सप्लाई करते हैं दूसरी में ज़्यादा सप्लाई करते हैं, तो वो कितने डिग्री रिवर्स करते हुए कितने डिग्री टर्न करेगी ये आप फिर प्रोग्राम के थ्रू कंट्रोल कर सकते हो। And that is the reason why हम माइक्रो कंट्रोलर्स लगाकर रोबोटिक कार्स बनाते हैं, क्योंकि हमारे पास फिर वो बहुत फाइन कंट्रोल हमें मिलता है अपनी कार के ऊपर। और फिर बाद में हम उस इसी कार को सेंसर्स वगैरह से लगा सकते हैं कि हम एक अल्ट्रासोनिक सेंसर लगाएंगे, और अगर अल्ट्रासोनिक सेंसर जो है, तो अगर हम एक अल्ट्रासोनिक सेंसर लाते हैं, और अल्ट्रासोनिक सेंसर कैसे काम करता है कि वो मान लो ये आपकी कार के आगे फिट है, तो ये एक जो ट्रांसमीटर है, ये टी जो लिखा है ट्रांसमीटर, इससे एक बहुत ही अल्ट्रासोनिक वेव ये सेंसर फेंकता है और अगर सामने कोई ऑब्स्टिकल नहीं होता है तो वो वेव वापस नहीं आती है, बिल्कुल वैसे जैसे रडार काम करता है। पर अगर सामने कोई ऑब्स्टिकल होता है तो वो वेव टकरा के वापस रिसीवर में आती है। तो अल्ट्रासोनिक सेंसर ये बता देता है कि आगे कोई ऑब्स्टिकल है और फिर हम प्रोग्राम लिख देते हैं कि अगर आगे ऑब्स्टिकल है, सो फॉर एग्जांपल हम कहेंगे दोनों मोटर्स में वोल्टेज सप्लाई रोक दो, यानी कि कार को रोक दो। या हम कह सकते हैं कि आगे ऑब्स्टिकल है, हम प्रोग्राम लिख सकते हैं कि गाड़ी को रिवर्स कर दो या गाड़ी को रिवर्स करते हुए लेफ़्ट टर्न कर दो। इस तरीके से हमारी रोबोटिक कार चलती है। पर इस वीडियो का मेन मकसद था आपको बताना कि अगर आप geared motors अपने Arduino से कनेक्ट करोगे तो आपको मोटर ड्राइवर बोर्ड चाहिए और उस मोटर ड्राइवर बोर्ड की आपको अलग अपनी पावर सप्लाई चाहिए और इस तरीके से फिर आप अपनी कार असेंबल कर सकते हो सच दैट दोनों मोटर्स को एडिक्वेट करंट मिले।